Hello students, welcome back to the channel, Dinesh Sir, Life Study, आप मेरे साथ सीख रहे हैं 11th Science Stream का जो Maths है, Maths 2 का पहला चैप्टर Complex Number Last lecture में आपने जो है Complex Number के Basics देखे थे और 1.1 exercise के starting questions number 1, 2, 3 देखा था और question number 4 हमारा चालू था, question number 4 के अंदर starting के 4 questions हमने देख लिए थे sub questions, अब यहां से जो है, question number 4 के अंदर 5th sub questions के आगे का पाट हम देखेंगे, तो चलिए start करते हैं Last lecture में आपने जो question number 4 देखा था, 4 के starting के 1, 2, 3, 4 sub questions, क्या किया था हमने question number 4 में? Express in the form of a plus bi, जो भी दिया हुआ इस तरह से question है, उसको a plus bi के form में convert करके a और b की value find करना है चलो उसको continue करते हैं 5th question को, यहां पर देखो कि 1 plus i upon 1 minus i the whole square है यहां जैसे a plus b the whole square होता है, हम इसको simplify करेंगे 1 plus i the whole square, यह whole square है उपर नीचे दोनों को दो, numerator और denominator को देखो बच्चों यह उपर वाले भाग जो होता है ना उसको numerator बोलते हैं अपन के नीचे जो होता है उसको denominator बोलते हैं जो numerator है उसका भी square हो गया, denominator का भी square हो गया, अब a plus b the whole square करो, पता है ना क्या होता है? a plus b the whole square, 8th standard में सिखा था, a square plus 2ab plus b square, यह होता है, यह हो जाएगा, 1 square 1 plus 2 into 1 into i, 2i plus i square अपन, यह भी इसी किदर हो जाएगा, 1 plus i की जाएगा, 1 minus i है, तो यहां minus आजाएगा, 1 square minus 2 into 1 into i, 2i plus i square, अब आपको यह भी पता है, i is equal to root minus 1, i square is equal to minus 1, i cube is equal to minus i, और i raise to 4 is equal to 1, यह जो है, हमेशा के लिए याद रखो इतना chart, हमेशा जब भी i square, i cube या i4 आएगा, तो उसकी values आपको use करना चाहिए, यहां पर, तो यहां देखो, अब 1 plus 2i, और यह i square, i square क्या होता है, minus 1, तो i square minus 1 plus, plus minus minus 1 हो गया, अपन 1 minus 2i, plus i square क्या है, minus 1, तो यह plus minus क्या हो जाएगा, minus 1, अब यहां देखो, 1 और minus 1, यह 0 हो जाएगा, उपर, minus हो के, फिर यह 2i बज गया सिर्फ, अपन 1 और minus 1, यह भी 0 हो गया, minus 2i बज गया, अब यह 2 से 2 cancel, i से i cancel, तो 1 अपन minus 1 बचा, so exactly minus 1 बज ग गया, लेकिन अभी हमें करना क्या था, express in the form of a plus bi करना है, तो यह देखो, यहां से यहां तक solution होगा, यहां लिखता हो इसके बाद, so a plus bi, यहां तो i b यहां पर दिया होगा, कोई बात नहीं, a plus bi, यहां तो minus 1 है सिर्फ, okay, इसके साथ i नहीं है, मतलब जो i वाला part है, imaginary part है, उसका coefficient 0 है, so minus 1 plus 0 है, इसका आगे continuation, so compare करो, a की value क्या आ गई, minus 1, and, जो i के साथ b है, उसकी value क्या है, i के साथ 0, यह आ गया, a minus 1, and b is equal to 0, तो यह जो question ता, fifth, यहां से शुरू हुआ, देखो, यह है, और यह आप एक बार याद कर लो, ठीक है, यह यहां पर a plus b the whole square formula मैंने यह लिखने की जुरूत नहीं है, क्योंकि यह basic होता, और यह मन में याद रखो, okay, कहीं पर तो लिख के लो, बार-बार अब मैं नहीं बताऊंगा इसको, okay, तो question no.4 में, fifth हो गया, करना क्या था, जो भी question दिया था, उसको simplify करो, a plus b i के formula लाओ, उसमें a और b की value अलग करके लिखो, ठीक है, चलो next question देखते हैं, अब next question, करना क्या है देखो, question देखके ही, जैसे मतलब, ऐसा कोई rule नहीं है कि यह formula लगा दो, question देखो, वहाँ multiply दिया है, division दिया है, जैसे इसके पहले वाले में upon में था, और square था, तो हमने a plus b the whole square कर दिया, आपको simple करना है, simplify, जो भ बीच में plus है, क्या दोनों plus हो सकते हैं, ये दो fraction है, दोनों का denominator सेम है क्या, नहीं, ये minus में, ये plus में, नहीं है सेम, तो दोनों plus नहीं हो सकते हैं, तो क्या करना पड़ेगा, तो हम लोग यहाँ पर cross multiply करते हैं, simplify कैसे भी करो, जैसे तुम कर सकते हो, इसका इसमें multiply करो, 3 plus 2 2i और 2 plus 5i, और इसका यहाँ plus है, इसका इसमें करो, 2 minus 5i और 3 minus 2i, समझ में आ रहा है, इन दोनों का cross multiply, इन दोनों का भीच में plus है, अपोन, नीचे नीचे multiply, ये क्या है, 2 minus 5i into 2 plus 5i, समझ में आ गया, अब क्या करों किम पता है, is equal to, इनका multiply कर दो, कैसे करों के देखो, 3 का multiply दोनों में करना, 2i का multiply दोनों में करना, 2 का multiply दोनों में करना, 2 का multiply दोनों में, 3 2s are 6, 3 into 5, 15i plus 2i into 2, 4i plus 2 5 is the 10, i i i square plus, यहाँ पर a minus b, a minus, यह formula नीचे बन रहा है, 2 3s are 6, 2 into minus 2, minus 4i, minus 5 into 3, minus 15i, minus minus plus 5 2s are 10 or i square. यह देखो, a minus b into a plus b है, यहाद रहा है, a minus b into a plus b क्या होगा, formula होता है, a square याने 2 square minus 5i square, okay, a minus b और a plus b का multiply करते हैं, a square minus b square आता है, अगर आपको ऊपर के जैसे करना है, 2 का multiply दोनों में करो, फिर minus 5i का multiply दोनों में करो, तो भी चलेगा, यही आएगा answer, वो कट जाएगा, बी minus 4i cancel, 15i minus 15i cancel, अब यह 10i square और यह भी 10i square है, चलो, plus है दोनो, 6 और plus 6 है, तो 6 plus 6, 12, 10i square और 10i square मिलके 20i square, अपन 2 square 4, minus 5 का square 25, और यह i square, इसको और स्वाल करोगे, तो 12 plus 20, i square क्या होता, i square minus 1 होता, यादे ना भी बताया था बिछले question में, 4, minus 25, i square होता है, minus 1, is equal to 12, 20 into minus 1, minus 20, अपन 4, minus minus plus, okay, plus 25 होता है, 25, so कितना होता है, 12 minus 20, minus 8, अपन 4 plus 25, 29, समझा, अब इसको करना क्या था है, a plus b i के फर्म में करो, so a plus b i is equal to, यह क्या है, देखो, minus 8 upon 29, इसके साथ i है क्या नहीं, मतलब i वाला जो पार्ट है, वो 0 i है, image नहीं पार्ट, यह real part है, plus कर दिया, so अब compare करोगे, तो a की value क्या है, यह real part, minus 8 upon 29, and जो i के साथ b है, b के, यहाँ i के साथ 0 है, यह होगे आपका a और b का value, okay, इस तरह जब कोई real number आथा, तो plus 0 i लिख दो, अच्या, textbook के अंदर, यहाँ a plus b, i को न, ऐसे लिखा, a plus ib, तो चलेगा, यह लिखो यह लिखो, यह लिखो, दोनों का मतलब एक ही है, ठीक, attention मतले ले ले लेना, चलो, यह sixth question होगे, इसको copy करो, अगला देखते हैं, अब next question, 7th वाला, क्या दिया देखो, 1 plus i raise to minus 3, जब भी इस तरह से कोई negative power हो, तो उसको पहले आप क्या करो, यह minus 3 को plus करने के लिए 1 upon कर दो, तो यह denominator में आ जाएगा, denominator के upon की नीचे denominator बोलते हैं, माइनस 3 का हो जाएगा, 3, समझ में है, 1 upon 1 plus i cube, अब क्या होगा देखो, a plus b, the whole cube का formula आपने सीखा था, 8th में, क्या था देखो, a cube plus 3 a square b, plus 3 a b square, plus b cube, यह formula था, a plus b, the whole cube का, इस formula को यहाँ apply करो, so, देखो, कैसे भी करके simplify कर ला है, अभी हमने fifth question में देखा था, whole square था, तो हमने whole square कर दिया, यहाँ cube है, तो cube भी minus है, minus को अटाने के लिए 1 upon किया, अब यह a plus b cube कर दिया, जो सामने दिखेगा, वो करो, कोई particular rule नहीं है, formula नहीं है, simplify करना है, तो क्या formula था, 1 cube plus 3 into 1 square into i plus 3 into 1 into i square plus i cube, देखो, जो formula ही apply कर दिया, तो यहाँ जेगा, 1 upon 1 cube 1, 3, 1 square 1, 1 into 3, 3 into i, 3i, i square क्या होता है, minus 1 into 3, minus 3, i cube क्या होता है, minus i होता है, फिर से मैं आपके लिए यहाँ लिख देता हूँ, i होता है, root minus 1, i square होता है, minus 1, i cube होता है, minus i, i raise to 4 होता है, 1, यह याद करके रखो, ठीक है, i cube क्या होता है, minus i, इतना आना चाहिए, अब देखो, यह i square क्या है, minus 1 into 3, minus 3 और i cube क्या है, minus i simplify 1 upon 1 और minus 3 मिलके minus 2, 3i minus i किया, 3i minus i तो plus 2i अब यह आ गया, लेकिन हमें क्या करना था, a plus b i के form मिलाना है, यहां तो 1 upon आ गया simplify करो कैसे करोगे, simplify करने के लिए हम क्या करते है, इसका चाहिए तो 2 common ले लो, 2 common लिया तो अच्छी बात है, नहीं लिया तो भी चलेगा 2 common लोगे तो simplify हो जाएगा जैसे कि मैं यहां पर 1 upon 2 common लेता हूँ यहां किया, minus 1 plus i अब मैं क्या करता हूँ, इसके conjugate से multiply, conjugate क्या होथा है, इसके minus 1 plus i का conjugate लेता है, 2 मत देखो minus 1 plus i का conjugate क्या होगा, minus 1 और plus i का minus i, ऊपर नीचे multiply करना, याद है न, जब भी ऐसे होता तो conjugate, 1 upon है, अपन हटाना है तो upon की नीचे अगर i आ रहा है और 1 upon है, वो हटाना है तो conjugate से multiply, conjugate क्या होता है जो denominator के अंदर i, यह complex number है, उसका conjugate, जो i वाला term plus है, उसको minus कर दो, यह minus होता तो plus कर दे उपर नीचे multiply करना अब क्या जाएगा, देखो, 1 का multiply, इसमें किया तो वह है का, minus 1 minus i upon, यह 2 है, side में रखो, यह तो minus 1 plus i है minus 1 minus i है, तो a plus b a minus b, तो क्या हो जाएगा minus 1 the whole square minus i the whole square यह आ गया तो minus 1 minus i है यह क्या कि हम इने a square minus b square formula अपला हुआ, बहर 2 है, minus 1 का square 1, minus i square क्या होता है, minus 1 चलो, आगे simplify करते यह क्या गया, देखो, is equal to minus 1 minus i upon 2 into 2 into, 1 minus minus 1 plus 1, बहुत आसान है, okay, tension मतलो 1 plus 1, 2, 2, 2 is a 4 direct कर दो, तो क्या आ गया यह आ पर, यह आ चुका है, अब इसको simplify अगर करना है, a plus b i के form में, a plus b i तो यह minus 1 upon 4 कर दो फिर plus, देखो, यह a आ गया, फिर i के साथ minus है, तो minus 1 upon 4 कर दो और i कर दो, यह a plus b i है, देखो, यह 4 है, दोनों के नीचे कर दिया, 1 के नीचे 4 और i के नीचे 4, बड़ i के साथ minus 1 था, तो minus 1 upon 4 और यह already minus 1 upon 4, अब compare करो a की जगा पर क्या है, minus 1 upon 4 and i के साथ है b और यहां i के साथ है minus 1 upon 4, आपको a और b की value मिल गई, और सबसे पहले express करना तो भो भी कर दिया, कभी भी देखो upon में number आना चाहिए, जो i की value upon में नहीं आना चाहिए, यहां पर i upon में आ गया था, इसलिए हमने क्या किया conjugate से multiply गिया, अब आप बोलो के साथ 2 common नहीं लिया तो चलेगा वो बाद में cancel out ही हो जाएगा तो यहां पर इसका conjugate minus 2, minus 2i करना पड़ेगा उपर निचे, minus 2, minus 2i तो थोड़ा और complicated हो जाएगा ना चीजों को simple करके solve किया करो समझ में आया, copy कर लो यहां से यह formula आप दिखा सकते हो लेकिन यह सब छोटे मोटे formula दिखाने की जोरत नहीं है यहां से solution है यह final answer है, copy कर लो अगला question आपके सामने 8 वाला, देखो क्या है 2 plus root minus 3 है, upon 4 plus root minus 3 अब आप export हो चुके हो यहां आप बोलो कि sir, i तो दिया नहीं है अरे दिया है i, देखो यह है 2 plus root minus 3 को side में देखो, इसको हम हैसे ली सकते हैं root 3 और root minus 1 कभी भी याद रखो यह root 3 है और minus को अलग से किया यह हो जाएगा root 3 और root minus 1 होता i so actual में यह minus root के अंदर दिया मतलब i है, तो इसको मैंसे लिखेंगे root 3 और जो minus तो उसको i कर दो कैसे किया देखो यह, होना है तो यह आगया, real number plus imaginary number अब क्या करोगे, तो इनुमेरेटर में 2 plus root 3 और denominator में 4 plus root 3 और denominator में 4 plus root 3 और conjugate से multiply करो, upon में i आय उसको हटाने के लिए, तो जो upon में यानि denominator में जो यह 4 plus root 3 इसका conjugate क्या हैगा, 4 minus 4 minus root 3 और upon क्या करोगे, 4 minus root 3 इसी से उपर नीचे multiply करना अब इसका multiply इसका उपर का उपर और नीचे का नीचे तो यह क्या जाएगा 2 प्लस रूट 3 आए इंटू 4 माइनस रूट 3 आए सबसे पहले देखो denominator 4 प्लस रूट 3 आए 4 माइनस रूट 3 आए तो इसका multiply कैसे करोगे हर बार की तरह formula था ना a plus b और a minus b क्या था यह a square minus b square समझ जा रहा है तो बैसे करोगे तो यह हो जाएगा 4 square minus यह जो रूट 3 है रूट 3 आए उसका square तो यह नीचे नीचे multiply किया तो यह formula अपला हो गया यहाँ करोगे क्या होगा 2 का multiply दोने में करो समझो bracket है यहाँ पर सब 2 का multiply दोने में करो 2 forza 8 minus 2 into minus root 3i minus 2 root 3i root 3i into 4 plus में 4 root 3i root 3i into root 3i minus और plus मिलके minus root 3 root 3 3 ii i square यह हो गया यह क्या हो गया देखो 8 minus 2 root 3i plus 4 root 3i 4 root 3 में से 2 root 3 दोनों के साथ i है तो minus कर सकते हो 4 root 3 में से 2 root 3 क्या तो 2 root 3i अब यह 4 root 3 बड़ा है plus है तो plus आगया minus 3i square क्या होता है minus 1 अब 1 4 square 16 minus root 3 square 3 और यह i square simplify करो यह देखो यह क्या हो गया 8 plus 2 root 3i minus minus plus 3 बढ़ा 3 16 minus i square क्या होता है minus 1 minus 1 into 3 minus 3 into i square यहां से minus बड़ा होता है देखरे हो चाहिए तो लिखके दिखा दो चलो minus 1 next step और करते यहां पर देखो 8 और 3 plus करना यह plus नहीं होगा दोनों क्योंकि यह i or root 3 8 3 11 plus 2 root 3 upon 16 minus minus plus 3 बढ़ा 3 क्या आ गया देखो 11 plus 2 root 3 upon 16 plus 3 19 यह आया इसको आगे simplify करो a plus bi के form में लिखते हैं तो क्या जाएगा यह 19 को दोनों के निचे लेगो 11 upon 19 11 upon 19 यहां पर i कहां चला गया कैंग miss हो गया क्या i देखो यह i मैंने लिखा नहीं 8 plus 3 11 2 root 3 i यहां पर i था miss हो गया था i रहना चाहिए न 11 upon 19 हो गया plus 2 root 3 upon 19 i 2 root 3 upon 19 i तो यह आप complex नमबर आ गया a की जगा 11 upon 19 किया bi की जगा पर 2 root 3 upon 19 i upon में जो 19 था दोनों के निचे लिखो यहां पर i है यहां i नहीं था तो अब क्या करोगे comparing a is equal to a कितना हो गया 11 upon 19 and i के साथ क्या है b तो b कितना आ गया i के साथ क्या है 2 root 3 upon 19 तो इसको आप highlight कर दो जो भी final answer आता इसको highlight कर देना चाहिए इस तरह से हो गया यह सब जो मैं बताता हम यहार रख बताता हम आप वो लिखने की जुरूद नहीं समझने के लिए तो यहां से आपको copy करना है यहां चलो आगे देखते हैं अगला question अब fourth में ninth वाला question देखो इस तरह से दिया हुआ है तो क्या करेंगे equal देखो यहां पर minus बाहर है root के बाहर है ने दो और plus 2 यहां देखो 1 minus root 9 और यह minus है वो i हो गया यह देखो a plus b और a minus b है तो यहां पर क्या करो के a plus b a minus b क्या होता है a square minus b square का formula अपलाए कर दिया काफी simple question है यह minus root 5 plus root 4 क्या होता है 4 का square हो 2 2 और 2 का multiply होके 4 हो गया i समझने आ रहा है 4 का square हो 2 और 2 into 2 4 i plus 1 minus root 9 क्या होता है 3 i यहां bracket नहीं देंगे तो आप चलेगा क्योंकि यह plus multiply है नहीं है फिर plus 2 का square 4 minus 3 का square 9 और यह i square देखो कुछ cancel हो रहा है क्या नहीं simplify करते हैं यहां पर देखो 4 plus 1 5 हो गया और यह minus root 5 है 4 plus 1 5 minus root 5 4 i में से 3 आई गया 1 2 3 यह सब होगे अब यह minus 9 i square क्या होता है minus 1 5 minus root 5 plus i minus 9 into minus 1 plus 9 अब यह 9 और number और यह 5 number है इनको plus कर दो 9 और 5 14 और minus root 5 plus i अब यह देखो यह पूरा number है यह imaginary part यह real part अब इसको compare करोगे a plus bi के साद़ तो क्या हैगा 14 minus root 5 यह a आ गया और bi i मतलब i के साथ कुछ नहीं है तो 1 है तो a की value आ गई 14 minus root 5 and जो यह i के साथ 1 हो क्या होगे अब b की value होगे तो इस तरह से आपका जो solution आ गया इसको हम bracket दे देंगे यह a की value देखो इस तरह से आया और यह b की value आई देखा बहुत ही आसान है चलो copy करो इसको अगला जो question है बहुत ही आसान है 2 plus 3i क्या दिया है देखो 10 2 plus 3i into 2 minus 3i multiply में दिया हुआ है इस तरह से तो यह तो simple है na a plus b into a minus b तो आप क्या करोगे first term square minus second term square 2 square और 4 minus 3 square 9 और यह i square आ गया so 4 minus 9 i square minus 1 होता है 4 minus minus plus 9 4 plus 9 13 अब a plus b आई अगर लिखना है तो क्या करोगे 13 plus i i तो है नहीं तो 0 i so a की value क्या हो गई 13 and b value क्या हो गई b value 0 यह होगे आपका a और b value काफी आसान था ऐसे question तो हम कबसे कर रहे है है na चलो इसको copy करो अगला देखते है अब आच चुका है बहुत ही interesting question क्या है देखो 4 i raise to 8 minus 3 i raise to 9 plus 3 और इस तरह से question number 11 है fourth में last question है तो ऐसे question जब भी solve करना है तो क्या करना पड़ेगा देखो यहाँ पर आपको बता दू i raise to 4 है न 1 होता है तो आपको हमेशा i raise to 4 का multiple i raise to 8 i raise to 12 i raise to 16 यह लाना चाहिए तो सब की value क्या हो जाती है 1 i raise to 4 का multiple 4 to the 8 to the 12 8 4 3 is the 12 4 4 is the 16 ऐसे simplify कैसे करना है देखो 4 i raise to 8 इसको i raise to 4 square कर दो तो यह 1 का square हो जाएगा minus 3 i raise to 9 को मैं i raise to 8 into i raise to 1 करता हूँ nearby number लाओ देखो i raise to 8 1 होता है i raise to 9 का nearby number क्या i raise to 8 और into i raise to 1 हो गया plus 3 ऐसे करना है फिर यहाँ पर i raise to 11 है तो 3 i raise to 11 को जाएगा i raise to 8 into i raise to 3 8 और 3 11 तो मुझे देखो i raise to 4 लाना है i raise to 8 i raise to 12 i raise to 16 इस तरह से लाना है अब यह क्या है minus 4 i raise to 10 है नस्दी का क्या है 8 है तो i raise to 8 और i square 8 और 2 मिलके 10 हो गया तो यह तरीका है इसको follow करो हमेशा i raise to 4 या i raise to 8 या 12 16 लाने की कोशिश करना अब देखो 4 i raise to 4 1 होता है 1 square minus 3 i raise to 8 भी 1 होता है into i i raise to 1 होता है i plus 3 यह आ गया अब देखो 3 i raise to 8 1 i cube होता है minus i देखो यहां से देख सकते हो minus 4 i raise to 8 हो जाएगा 1 देखो i का पावर 4 का multiple होता होता 1 ही आएगा और i square minus 1 होता है minus 2 अब simplify करो 1 square 1 1 into 4 4 minus 3 बढ़ा minus 3 और i भी है plus 3 अब यह 3 into 1 3 into minus i minus 3 i हो गया minus minus plus 4 बढ़ा 4 और minus 2 है simplify करेंगे तो क्या है कि 4 plus 3 7 minus 3 i आया यहां 4 minus 2 2 number पहले लिखो और minus 3 आया तो यह है अब इसको solve करना पड़ेगा अभी भी उपर नीचे i आया है तो जो दिया हुआ question तब वो higher power of i था तो उसको simplify करके एक simple solution लाया है बट उसमें अभी भी i है बट denominator भी है fraction है तो conjugate से multiply करके इसको solve करते हैं कैसे करोगे देखो यह है 7 minus 3 i upon 2 minus 3 i conjugate किसका लेते हैं हमेशा denominator का जो नीचे होता न upon के नीचे जो होता है denominator उसका लेते हैं 2 minus 3 i का conjugate 2 plus 3 i upon 2 plus 3 i यह i वाला टम minus है तो उसको plus कर देना plus होता तो minus multiply करो अब यहां से जो चीजे हैं यह हटा देते अब देखो यह तो कितना आ जाएगा देखो numerator का numerator में multiply कैसे करोगे यह जो 7 है 7 का multiply दोनों में फिर 3 i का multiply दोनों में 7 2s are 14 7 3s are 21 i i है तो i भी देदो minus 3 i into 2 तो 2 into minus 3 minus 6 i 3 3s are 9 or i square minus 9 i square upon चल्ड यह उपर उपर multiply होगे आप नीचे नीचे करो a minus b और यह a plus b है तो formula हमेशा की तरह कभी भी याद रखो a plus b और a minus b होगा यह a minus b पहले a plus b बाद में है तो हमेशा a square minus b square करना है आपको तो क्या जाएगा 2 square 2 square minus 3 i the whole square यह क्या होगा 14 21 i minus 6 i तो plus 15 i minus 9 i square क्या होदा है minus 1 2 square 4 minus 3 square 9 और यह i square 14 plus 15 i minus 9 into minus 1 plus 9 बन्जा 9 4 minus 9 i square क्या होदा है minus 1 minus 1 into minus 9 plus 9 क्या गया देखो 14 plus 9 14 और 9 क्या तो 23 23 plus 15 i और 4 plus 9 13 इसको a plus b i के form में आपको लिखना है तो कैसे लिखोगे a plus b i का form यह formula हटा दे देखो यह 13 को दोनों के नीचे लिखो 23 upon 13 plus 15 i upon 13 यह आगया a plus b i के form में हमने express कर दिया अब a state the values of a and b a की value क्या आगई 23 upon 13 and जो i के साथ b है i के साथ b है i के साथ b है उसकी value आई 15 upon 13 यह आगया इसको आप highlight कर दो इस तरह से a की value को box कर दो b की value को box कर दो इसको भी box कर दो तो भी चलेगा क्योंकि यह cancer था और यह उसके बाद दूसरे question का answer यह था तो इस तरह से question number 4 जो है 11 सब question थे आपकी text book के अंदर और यह complete हुआ यह जो exercise 1.1 है काफी lengthy है यह हो गया तो समझो 1.2 चोटा सा है तो complex number chapter हम कर रहे है one by one इसके बाद के concept बहुत ही आसा होने question number 5 से यहाँ पर approximately 24 questions सारी चीज़े मैं बदाऊंगा tension मतलो आप सीखते रहो मेरे साथ इसको पहले copy कर लो तो student उमीद करूँगा आपको सब कुछ समझ में आवगा बहुत ही easy concept है लेकिन अगर आप starting से सीख रहे है मैंने जो यह सीखाना चालूँ कि part 1 complex number basic बताया था फिर part 2 के अंदर 1.1 चुरूँ हुआ यह सारी चीज़े अगर आप एक के बाद एक देखते जाओगे तो आपको सारी चीज़े बहुत आसान लगने लगेगी और 11th का पूरा मैस मैंने पढ़ा के रखा है tension लेने की कोई ज़रत नहीं सिर्फ यह चेप्टर और एक probability बचा है वो मैं कर दूंगा अभी दिरे-दिरे करके आप लगातार सिखते रहो मेरे साथ यह चेप्टर सीखो और भी चेप्टर सीखने तो अलरड़ी वो uploaded है playlist में जाओ आपको सारे चेप्टर मिलेंगे और इतना ही नहीं 12th का भी science का पूरे lecture मैंने upload करें के रखें प्लेश्ट में अगले साल आप 12th की पढ़ाई करने वाले हो new syllabus जो इस साल है आपको मैंने पूरा पढ़ा दिया है कोई attention लेने के जुरत नहीं आपको और उसके साथ अगर आपके कोई friends commerce वगरे में है और मैंस लिया है तो उनके लिए भी मैंने commerce की सीरी स्टाइट की है उनको जरूर बताएं कि जुड़ें 10th का भी lecture मेरा चालू है आपने दोस्तों को जरूर सजिस्ट करें अगर आपको पसंद आ रहा है और मेरे साथ आप बने रहें चानल पर पहली बार आए तो चानल को सब्सक्राइब कर लो सब्सक्राइब करना बिल्कुल free है यह सारे lecture साप लोगों के लिए बिल्कुल free है और वीडियो को हमेशा like कर दिया करो चलो मिलते हैं